Hello students, स्वागत है आप सभी का science and fun 9th 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो we have already done power sharing of class 10th and power sharing का ही आगे का जो चैप्टर है federalism, वो पूरा पूरा लिंक करता है पावर शेयरिंग से। तो I thought why not to start federalism now. और आप लोगों के बहुत सारे, मतलब बहुत बच्चों के स्कूल्स में ये चैप्टर शुरू हो भी गया है एंड अब जो आपके पीरियोडिक टेस्ट होने वाले हैं उसमें आने भी वाला है। तो it will surely surely help you. This chapter is very easy, but आपको इससे पहले पावर शेयरिंग थोड़ा बहुत तो आता होना चाहिए। That is basic definition of power sharing, when power is divided among various, you know, power shared among various levels of government. And then उसके की फीचर्स या फिर कैसे पावर शेयरिंग एक डेमोक्रेसी को बहुत डीपन अप करता है। तो ये सारी चीजें हमने ऑलरेडी पावर शेयरिंग में with the help of Belgium and Sri Lanka के एग्जाम्पल से हमने करी। बस उसी को कैरी फॉरवर्ड करते हुए हमारा आज की जो क्लास है वो हम करेंगे federalism चैप्टर। इस चैप्टर को मैं दो लेक्चर्स में लेके आऊंगी आपके सामने, सो that आप लोग एक लेक्चर में जितना भी कराया उसी को आप उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में कीजिए जब तक दूसरा लेक्चर नहीं आता। मैं ये बात आपको एक एडवाइस कह लो, कुछ भी कह लो, अगर आप लोग हमारे से जुड़े हैं, that is science and fun से जुड़े हैं, एसएसटी के लिए मुझसे जुड़े हैं, रीमा से जुड़े हैं, तो आप लोगों को अकॉर्डिंगली चलना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आज सैटरडे को मैं आपके लिए लेके आई हूँ federalism का lecture number 1 and next Saturday इसका लेक्चर नंबर 2 आ रहा है, तो आप उस एक हफ्ता उस लेक्चर नंबर 1 की प्रेपरेशन को ही दीजिए। इसीलिए जितना भी हम टॉपिक आज कवर करेंगे उस टॉपिक के क्वेश्चन आंसर्स भी साथ में मैं इस पीपीटी में लाई हूँ, सो that आप जब घर पे इसको रिवाइज करें, रिकॉल करें, तो आप लोगों के पास इसके क्वेश्चंस भी हों कि जितना मैम ने पढ़ाया इसमें से ये ये क्वेश्चंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से you know बन रहे हैं, आ सकते हैं, तो ये आपको हेल्प करेगा उस चीज के लिए। ठीक है, तो आप उसको प्रिपेयर कीजिए। अब आपको ये मैम एक हफ्ता, अरे यार बेटा you are having 5 subjects, maths का भी आ रहा है, साइंस की भी आ रही है, इंग्लिश की भी आ रही है, एसएसटी की भी आ रही है, हिंदी भी आप घर पे पढ़ रहे होगे, रादर देन this Sanskrit वगैरह जो भी और सब्जेक्ट्स होंगे। तो इसलिए you just have to manage that thing, you know balance that thing. तो वो भी आप लोग करिए। I, I would really suggest you, advise you, whatever you, समझो भैया। तो federalism का मतलब क्या होता है, सबसे पहले हम ये शुरुआत कर लेते हैं। लेक्चर नंबर वन है आज। federalism का मतलब भी पावर शेयरिंग जैसा ही होता है, जहां पे जो हमारी सरकार है वो बटी होती है अलग अलग भागों में और उन अलग अलग डिविजन्स के पास होती है अपनी अपनी पावर्स। यस, जैसे कि इंडिया है, India is a federal country, क्योंकि हमारे देश में भी जो सरकार है वो अलग अलग डिविजन्स में बटी हुई है एंड उनकी पावर्स भी अलग अलग डिविजन्स वाइज स्टेटेड है। तो this is what federalism means. तो what is federalism? Federalism is a system of government in which the power is divided between a central authority and various constituent units of the country. अलग अलग भागों में बटा होना कंट्री में, it is known as federalism. बेटा जैसे कि पावर शेयरिंग को मैं समझाती हूँ एक स्कूल के मॉडल से, वैसे ही federalism चैप्टर को मैं एक फैमिली के मॉडल से समझाती हूँ। जैसे एक परिवार होता है, उसमें दो बेटे हैं, बहुएं हैं, बेटी है। हम अगर बेटों की बात करें तो अगर उनका डिफरेंट डिफरेंट काम है, लाइक एक बिजनेस में है या एक जॉब में है, तो पावर्स डिवाइड कर दी जाती है कि घर का ये सेक्शन का खर्चा तुम करोगे, इसका खर्चा तुम करोगे। बहुत सारे घरों में ऐसा होता है, नहीं तो लड़ाइयाँ हो जाएंगी। वो कहेगा मैं ज्यादा पैसे दे रहा हूँ, वो कहेगा मैं ज्यादा पैसे दे रहा हूँ, तो बांट दिया जाता है for smooth functioning of the family. यहाँ पे भी सरकार क्या करती है, central authority, state authority, local authority, सब में पावर्स को डिवाइड कर देती है for smooth functioning of the nation. तो बस सेंट्रल अथॉरिटी, अब ये वेरियस कॉन्स्टिट्यूएंट कौन कौन सी हो गई बेटा? स्टेट हो गई, लोकल हो गई, अभी लोकल में आगे आपका रूरल एरिया हो गया जहाँ पंचायत वगैरह पाई जाती है, अर्बन एरिया हो गया जहाँ पे आपकी म्यूनिसिपैलिटीज पाई जाती है, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन पाई जाती है, सारी चीजें हो गई इसमें, राइट। तो ये उसके वेरियस कॉन्स्टिट्यूएंट्स हो गए। अब पेपर में आ जाता है what are the features of federalism, right? What are the features of federalism? तो there are two or more levels of government. Yes, two or more level मतलब आपको पता है 1992 से पहले there were only two types of two levels of government. एक आपका हो गया यूनियन और एक आपका हो गया स्टेट। अब मोर लेवल में आपकी लोकल भी आ गई थी 1992 डीसेंट्रलाइजेशन में, वो हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे ऑफ गवर्नमेंट। तो ये हो गया आपका फर्स्ट स्पीच कि भैया इसमें तो दो और दो से ज्यादा लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होती। Different tiers of government govern the same citizens. Yes ma'am, ये क्या मतलब हुआ? ये समझने के लिए आप देखिए, अच्छा एक सेकेंड, हाँ मैंने न्यू स्लाइड की जगह डुप्लीकेट स्लाइड डाल दी थी। चलिए, तो ये समझने के लिए कि different types of government govern the same citizen, let's take an example of a school here. आप देखिए स्कूल में प्रिंसिपल जी होती हैं, है ना? प्रिंसिपल के नीचे अगर आपकी suppose to be class teacher आती है, फिर वो मॉनिटर्स बनाती हैं और फिर उनके नीचे क्लास के स्टूडेंट्स आते हैं, राइट? अब इन स्टूडेंट्स के ऊपर तो बेटा जी मॉनिटर भी रूल कर रहा है, क्लास टीचर भी रूल कर रही है, प्रिंसिपल जी भी रूल कर रही है। एम आई राइट? तो this is what this means कि जो ऑर्डिनरी सिटीजन्स होते हैं ना बेटा, ऑर्डिनरी सिटीजन्स पे आपकी लोकल गवर्नमेंट भी है, देन आपकी स्टेट गवर्नमेंट भी है, एंड देन आपकी यूनियन गवर्नमेंट भी है। तो डिफरेंट टायर्स, टायर्स मतलब levels of government govern the same citizens. तो this is what the second features says. The jurisdiction, jurisdiction का मतलब होता है final say, jurisdiction of the respective levels और tiers of government are specified in the constitution. लिखा हुआ है किस लेवल की प्रॉब्लम होगी तो किस लेवल के जज के पास, कोर्ट के पास जाना है। The fundamental provisions of the Constitution can possibly be changed only by the consent of both the houses. Both the houses मतलब both the levels मतलब center and state. अगर कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आपको पहले किसके पास जाना है? स्टेट, देन यूनियन। लेकिन कहने की बात यह है कि अगर कोई भी चेंज लेके आना है कॉन्स्टिट्यूशन में तो दोनों की दोनों गवर्नमेंट से कंसेंट लिया जाएगा, डिस्कस किया जाएगा, लेकिन बात मानी जाएगी लोकसभा की। हमने क्लास 9 में पढ़ा है वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशन में, Rajya Sabha can just delay the decision by 14 days, that's it. Okay, the fundamental provision of the constitution can possibly be changed by the, okay ये हो गया हमारा fourth feature. Fifth feature, courts have the power to interpret the constitution and the powers of different levels of the government. तो कोर्ट के पास, अब कोर्ट के लेवल्स भी आपको पता है ना सारे, कि सबसे पहले सबसे लोअर लेवल पे आता है आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, है ना, इसके बाद आपका आता है हाई कोर्ट, और इसके बाद आपका आता है सुप्रीम कोर्ट।
फॉर एग्जाम्पल आपका केस डिस्ट्रिक्ट के पास गया, आपका डिसीजन आ गया, लेकिन you are not satisfied with the decision, तो what you will do, you will go to the high court. Now आपने सेम केस हाई कोर्ट पे डाला, हाई कोर्ट से डिसीजन आया, but you are not, you are still not satisfied कि नहीं जी मैं, मैं सच्चा हूँ, मेरे खिलाफ क्यों जा रहा है result, then you will go to Supreme Court. Supreme Court से डिसीजन आता है and then also you are not satisfied, then घर पे बैठो। यस, घर पे बैठो, मत रहो सेटिस्फाइड, बैठे रहो ऐसे ही। भैया सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कुछ नहीं है, <coughs> टॉप लेवल है ये, इससे ऊपर कुछ नहीं है, ठीक है। For financial autonomy, source of revenue, revenue का मतलब होता है कहाँ से इनकम जनरेट हो रही है। For each level of government are clearly specified. पहले ही बता दिया जी कि रोड्स से पैसा आएगा तो ये सरकार रखेगी, नदी सी समुद्र से पैसा आएगा तो ये सरकार रखेगी, लोगों के टैक्सेस इस फॉर्म से आएंगे तो ये सरकार, पहले ही बता दिया, पहले ही। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? To safeguard and promote unity of the country while accommodating regional diversity. तो डुअल ऑब्जेक्टिव ऑफ federalism पे क्वेश्चन आ जाता है वन मार्कर में या टू मार्कर में कि डुअल ऑब्जेक्टिव्स क्या है। डुअल ऑब्जेक्टिव्स में आपका क्या आ गया बेटा जी? Number one, unity of the country को प्रमोट करना है, एंड नंबर टू अकोमोडेशन देना है अलग अलग डाइवर्सिटी ऑफ पीपल को, राइट? तो अकोमोडेशन प्रोवाइड करना है। These are the two dual objectives of federalism. Two mark का क्वेश्चन, टू मार्क, ओके। तो these were your key features of federalism, key features of federalism, okay. इससे पहले मैं एक और बात समझाऊंगी आप लोगों को, काफी अच्छी बात है। हाँ, तो बेटा जी पेपर में कभी-कभी आ जाता है two aspects of an ideal federalism, okay. Question आ जाता है what were the, what are the two aspects of ideal federalism. तो यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल लेने वाले हैं, ठीक है। एक एग्जाम्पल हम ये लेंगे, यहाँ पे हम ना रोल्स देंगे। हमने सेंट्रल गवर्नमेंट को बोल दिया कि ये कौन है बेटा जी, निब्बा।
समझ आ जाएगा, देख लेना, तुम पप्पी ले लोगे मेरे फोन में ऐसे, ठीक है। सेंट्रल हो गया निब्बा एंड स्टेट हो गई निब्बी। अब निब्बा निब्बी तो you know they are in a relationship. What are the two bases of you know their relationship? दो बेसिस क्या है? तो when I when I was teaching this in, uh, my offline center, तो वन बेसिस एक बच्चे ने बोला कि मैम, uh, मेरे बाबू ने थाना थाया, this is the first basis. तो नो, अगर हम प्रैक्टिकली बात करें किसी भी रिलेशन के दो बेसिक आइडियल्स, दो बेसिक यू नो एस्पेक्ट्स क्या होंगे? सबसे पहला कि आपस में एक विश्वास हो, निब्बा को निब्बी पे और निब्बी को निब्बा पे। तो the first aspect will be mutual trust, ठीक है। Mutual trust is the first basis of an ideal federalism and the relation between Nibba and Nibbi. First, Nibba तू मेरा, मैं तेरी, हमें दुनिया से क्या लेना। सेकेंड थिंग, सेकेंड थिंग जो निब्बा निब्बी आपस में बोलेंगे, साथ निभाना साथिया, जन्म जन्म का साथ हो हमारा। तो यानी कि सेकेंड बेसिस क्या हो गया? Agreement to live together, right. जैसे कि निब्बा निब्बी आपस में बातें करते हैं कि तू मेरा विश्वास ना तोड़े, मैं तेरा विश्वास ना तोड़ूं, और हम जन्म जन्म साथ रहे। तो यही बेसिक स्ट्रक्चर है <coughs> हमारी सॉरी आइडियल federalism का, mutual trust and agreement to live together. Is it clear? पक्का कमेंट्स में एक बार, एक बार थम्स अप दे दो यार, and don't forget to like the session and share the session with your classmates, with your tuition mates. Last year I was having a community of 18,000 tenthies. Uh, मैंने मेरा फर्स्ट ईयर था एंड मैंने 18,000 बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाया। तो देखो इस साल भी उससे पार कर पाते हैं या नहीं। चलिए ठीक है, तो ये दो बेसिस हो गए आइडियल फॉर्म ऑफ federalism के। क्लियर है? इंपॉर्टेंट भी है, 2 मार्कर्स में आ जाता है, 1 मार्कर में आ जाता है। चलिए now the types of federation, federalism. तो there are 2 types of federalism मेरी जान। One is coming together federation and the other one is holding together federation. What does this mean? इसके बीच में डिफरेंस भी आता है और मैं क्वेश्चन आंसर्स में इसका डिफरेंस टेब्यूलर फॉर्म में लेके भी आई हूँ।
Now coming together का मतलब क्या होता है, अगर मैं इसको आराम से समझा दूं फिर हम इसको पढ़ लेंगे। कमिंग टुगेदर में छोटे, जैसे कमिंग टुगेदर आ जाओ भाई, कमिंग टुगेदर, तो छोटे छोटे जो स्टेट्स होते हैं, इंडिपेंडेंट स्टेट्स होते हैं, वो आपस में जुड़ जाते हैं और वो एक क्या बना लेते हैं, bigger unit to become more powerful. तो ये क्या बना लेते हैं मेरे बच्चों, बिगर यूनिट बना लेते हैं, बड़ी यूनिट बना लेते हैं to become you know more stronger, more powerful. तो ये कहलाती है कमिंग टुगेदर फेडरेशन और इसका एग्जाम्पल है ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, स्विट्जरलैंड। छोटे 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 नेशन आके मिल गए और बड़े हो गए। होल्डिंग में already there is a bigger unit and they have divided that unit in various level, various states, and इसमें हर एक के पास पावर्स डिस्ट्रीब्यूट कर दी। फॉर एग्जाम्पल इंडिया, और ये जो डिविजन्स है वो हो गए उसके स्टेट्स। तो इसका एग्जाम्पल हो गया India, Spain, this is holding together federation. Belgium, holding together federation. I hope इससे ज्यादा तो क्या ही बताऊंगी। कमिंग टुगेदर में independent units come together on their own to form a larger unit. All the constituent units have equal power. Australia, USA, Switzerland. And holding together में बड़ी कंट्री डिसाइड करती है to divide its power among the constituent units यानी कि states, keeping view of internal diversity, क्योंकि बहुत ज्यादा पॉपुलेशन हो जाती है। Central government tends to be more powerful, जैसे कि इंडिया, स्पेन एंड आपका बेल्जियम। क्लियर है बच्चों? चलो अब एक क्वेश्चन बताओ मुझे तुम लोग कमेंट्स में। क्वेश्चन ये है कि dual objectives of federalism comments में लिख दो जल्दी से। डुअल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ federalism, हाँ जी, डुअल ऑब्जेक्टिव ऑफ federalism लिख दो। Yes, it's to promote unity and to accommodate different regional diversity. Very good, very good. चलिए चलिए, व्हाट मेक्स, ये जो फालतू की चैट्स करते हो ना आप यूट्यूब पे आके, निब्बा निब्बी जो अभी एग्जाम्पल दिया बन जाते हो, this will not gonna work. ये बच्चे जो होते हैं ना ढूंढते हैं कि किसका इवेंट लगा हुआ है, आ जाओ जी, चैटिंग करते हैं। This is not gonna work.
Okay, what makes India a federal country? Now India में ऐसा क्या है जो उसे एक फेडरल कंट्री बनाता है, राइट? चलिए, तो India is a federal country. The constitution declared India the union of states. Obviously India एक फेडरल कंट्री है क्योंकि इसमें हमने डिवाइड किए हैं अलग-अलग स्टेट्स। कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो ओरिजिनली टू टायर सिस्टम है of government, the union government और what we call the central government representing the union of India and the state government representing या presenting the states of India. बाद में थर्ड टायर का इंट्रोडक्शन हुआ, uh, in the form of panchayats and municipality, panchayats in rural and uh, municipalities in urban areas. Now, the distribution of power between the central and the states in the Indian constitution. अब there should be a, देखो यार, मैंने आपको अभी बताया, एक फैमिली में लड़ाई झगड़े को अवॉइड करने के लिए क्या किया जाता है, पावर्स को डिवाइड कर दिया जाता है, ठीक है। अब उन पावर्स को डिवाइड करने के बाद क्या होता है, बहुत ही कम चांसेस होते हैं लड़ाइयाँ होने के। सेम है बेटा जी, यहाँ पे पहले से ही सब्जेक्ट्स बना दिए अलग-अलग लिस्ट में, यूनियन में, स्टेट में एंड कॉन्करेंट में। Union list, state list and concurrent list. जिन बच्चों ने पढ़ा हुआ है वो कहेंगे मैम एक रेजिडुअरी लिस्ट भूल गए आप। तो बेटा जी रेजिडुअरी लिस्ट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है मेरी जान, वो बाद में बनाई गई for the subjects that are you know अभी अभी उ-, उभरे हैं, ई कॉमर्स, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये अभी अभी उभरे हैं, पैदा हो रहे हैं, तो वो इसमें डाल दिए। मेजरली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने तीन पार्ट्स बनाए, union, concurrent and state list. आओ पढ़ते हैं एक एक करके इनको। चलो, यूनियन लिस्ट, यहाँ पे वो सब्जेक्ट्स आते हैं जो पूरे नेशन के इंटरेस्ट के हों, यानी कि जिसपे सेंट्रल गवर्नमेंट रूल करे, जिसपे कोई डिफरेंशिएशन नहीं हो सकता पावर्स में या डिसीजंस में, जैसे कि डिफेंस, हमारी आर्मी, हमारा ट्रेड, हमारी करेंसी, हमारा कम्युनिकेशन सिस्टम, ये सब किसमें आता है बेटा जी? Union list. These matters are included in the list as it needs a uniform policy throughout the country. इनको यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए। The union government alone can make laws relating to the subjects mentioned in the union list. तो यहाँ पे अकेली central government can make laws, can make decisions. पहले तो यहाँ पे 97 सब्जेक्ट्स थे, लेकिन प्रेजेंटली इसमें 100 ऐसे सब्जेक्ट्स हैं और अब, अब तो और भी चेंज हो सकते हैं।
हो सकता है और भी ऐड हो गए हो, ठीक है। नेशन के इंटरेस्ट के, national importance, defence, army. Okay, now what is this state list? State list क्या होता है? State list is a list जहां पे स्टेट के रेस्पेक्ट में सारे सब्जेक्ट्स आते हैं, जहां पे डिसीजन लेती है state government. It contains subjects of state and local importance, क्योंकि तब तक लोकल सरकार तो आई नहीं थी, लोकल सरकार के हाथ में तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे वो सेंट्रल और स्टेट के हाथ में होंगे। तो लोकल इंटरेस्ट के भी जैसे कि police, trade, commerce, agriculture, irrigation, ये सब किस में आता है? स्टेट। स्टेट गवर्नमेंट इसमें अकेली लॉज बना सकती है और डिसीजंस भी ले सकती है। पहले यहाँ पे 66 सब्जेक्ट्स थे, लेकिन अब इसमें 61 सब्जेक्ट्स है, और मैं फिर बोल रही हूँ अब इसमें और भी चेंज हो सकते हैं, आपकी बुक अपडेट हुई है, ठीक है। Now third is concurrent list. Now अब ऐसे भी तो यार सब्जेक्ट्स होते हैं, हम नहीं डिसाइड कर पाते हम इसको भैया सेंट्रल में दें या स्टेट में दें या कहाँ दें, तो ऐसे सब्जेक्ट्स को डाल दिया जाता है कॉन्करेंट लिस्ट में। फॉर एग्जाम्पल आप मैरिज, मैरिज कहाँ दोगे? मैरिज नेशन इंटरेस्ट की है, स्टेट इंटरेस्ट की है, लोकल इंटरेस्ट की है, है ना? तो इसीलिए हमने इसको कहाँ डाल दिया? कॉन्करेंट में। अडॉप्शन, बच्चा अडॉप्ट करना, डिवोर्स, निब्बा निब्बी खत्म, तो ये कहाँ जाएंगे? ये कॉन्करेंट में जाएंगे। Education, forest, marriage, adoption, succession, आगे किसको पीढ़ी सौंपनी है, जायदाद देनी है, तो it include subjects of common interest, जहां पे यूनियन और स्टेट दोनों ही गवर्नमेंट्स को इन्वॉल्वमेंट लेना पड़ेगा। यूनियन एंड स्टेट दोनों ही यहाँ पे लॉज बना सकती है, लेकिन अगर उनके लॉज एक दूसरे से टकरा गए, कंफ्लिक्ट कर गए, ऐसे केस में यूनियन गवर्नमेंट की ही बात मानी जाएगी, ना कि स्टेट गवर्नमेंट की। यहाँ पे पहले 47 सब्जेक्ट्स थे, लेकिन अब यहाँ पे 52 सब्जेक्ट्स हो गए हैं। तो ऐसा अगर क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए वन मार्कर कि वो सब्जेक्ट्स बताओ जो जहां पे, जहां पे आपकी दोनों की ही क्या करना हो, डिसीजन लेना हो, दोनों को ही, यूनियन और स्टेट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आ सकता है कि ऐसी लिस्ट बताओ जहां पे दोनों यूनियन और स्टेट पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो कॉन्करेंट। अब आती है residuary, the subjects which are not mentioned in union, state and concurrent list, वो यहाँ आ जाते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मेंशन किया गया था, लास्ट में आया है, तो ये रेजिडुअरी सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे कि आईटी सेक्टर, ई कॉमर्स, ये अभी ओरिजिनेट हुआ है, तो ये इसमें आ जाता है। तो ये है आपकी सारी की सारी डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिस्ट जिसमें अलग-अलग सब्जेक्ट्स आपके डाले गए। क्लियर है बच्चों? चले आगे।
Power sharing union and state government. Our constitution determines the extent of the sharing of power between union, state and its basic structure of the constitution. तो पावर्स को डिवाइड किया गया अलग-अलग लेवल्स में। Any change to it has to be first passed by both the houses. Both the houses मतलब बच्चों लोकसभा and Rajya Sabha. Okay, with at least two-thirds majority, then it has to be ratified by the legislatures of at least half of the total states. फिर ले-, क्योंकि लेजिस्लेचर्स कौन होते हैं? जो लॉज <coughs> हम्म, जो लॉज बनाते हैं लेजिस्लेचर्स वो होते हैं। The judiciary plays an important role in overseeing the implementation of constitutional provisions and procedure. और जो जुडिशरी होती है, जजेस होते हैं, वो सारा ही कारोबार को देखते हैं, भैया ये सही हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये एम्पायर की तरह काम करते हैं, जैसे क्रिकेट फील्ड पे एम्पायर बैठे होते हैं ना, खड़े होते हैं, आउट तो आउट, नो बॉल तो नो बॉल, सिक्सर तो सिक्सर, चौका तो चौका। In case of any dispute about the division of power, high court और सुप्रीम कोर्ट जो होंगे वो डिसीजन लेंगे। क्लियर है बच्चों? ठीक है, चलें आगे। नाउ जुडिशरी क्या रोल प्ले करती है एक फेडरल सिस्टम में, यानी कि जज, जुडिशरी क्या रोल प्ले करती है। The judiciary plays an important role in overseeing the implementation of constitutional provision. Constitution में क्या लॉज आप डाल रहे हो, क्या प्रोविजंस आप डाल रहे हो, ये देखती है judiciary. In case of any dispute about the division of power, the High Courts and the Supreme Court make a decision. तो यहाँ पे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट डिसीजन लेते हैं अगर कोई भी यू नो, uh, कॉन्फ्लिक्ट होता है। The union and state government have the powers to raise the resources. कैसे? टैक्सेस लगा के। एक बात याद रखना, सरकार की इनकम होती है लोगों पे टैक्सेस लगा के। On the government and the responsibilities assigned to each of them. तो अगर उनके पास रिसोर्सेज की कमी है, अगर उनके पास पैसे की कमी है, तो वो क्या करेंगे? वो लोगों पे टैक्सेस लगाएँगे और उससे वो इनकम कमाएँगे। That is the role of judiciary. अब आज हम इतना ही करेंगे। इसके, इसी टॉपिक के बेस पे, इन्हीं टॉपिक्स के बेस पे कौन-कौन से क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में इन टॉपिक से बनते हैं, वो मैं लेके आई हूँ, आओ डिस्कस करते हैं। Question number 1, what is the reason for the success of federalism in India? कैसे? क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया है बेटा, हमारे यहाँ पे जो है, अ, पावर्स को इंश्योर किया गया है सबको मिले, और साथ ही साथ हम लोग अलग-अलग डाइवर्स नेशन को यू नो रिस्पेक्ट करते हैं। Next, what are the objectives of the federal system? Objectives क्या है? सब दो डुअल ऑब्जेक्टिव्स है, यूनिटी ऑफ द कंट्री को मेंटेन करना एंड अकोमोडेट करना रीजनल डाइवर्सिटी को। ये किस पे बेस्ड है बेटा? निब्बा निब्बी, mutual trust and agreement to live together.
तो आइडियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के दो एस्पेक्ट्स भी यही हैं। Now what are the objectives of federalism, what are the two aspects that are crucial in the practice of federalism? Difference हो गया क्वेश्चन में। Now to safeguard and promote unity वाला तो अभी हमने करा, और दो एस्पेक्ट्स की अगर भी हमने बात करी तो अलग-अलग लेवल्स जो है गवर्नमेंट की, यूनियन और स्टेट, कुछ सेट ऑफ रूल्स पे यू नो म्यूचुअली डिसीजन होना चाहिए। यार देखो अभी मैंने आपको बताया अगर कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तो यूनियन की बात मानी जाएगी, लेकिन क्या बार-बार कॉन्फ्लिक्ट होना अच्छी बात है? नहीं। आप देश के लिए सोच रहे हो तो आपका देश के लिए कैसे इतना वैरी कर सकता है decision? They should also trust, इनको ट्रस्ट मेंटेन करना चाहिए। वो यार सेम बातें होगी ना, आइडियल वाला आ गया और डुअल ऑब्जेक्टिव आ गया, तो यहाँ पे दोनों हमने एक्सप्लेन कर दिया, क्वेश्चन घूम के आ गया। कमिंग टुगेदर, होल्डिंग टुगेदर में difference in the very important है यार, ये, ये जो है ना ये वेरी इंपॉर्टेंट। तो अंडर दिस इंडिपेंडेंट स्टेट जो है वो एक साथ आ जाते हैं, यहाँ पे ऑलरेडी एक बिगर यूनिट स्मॉलर यूनिट्स में डिवाइड कर जाती है। हर एक कॉन्स्टिट्यूएंट जो है स्टेट्स के उनको इक्वल पावर्स दी गई हैं। ऑटोनॉमी, ऑटोनॉमी मतलब सेल्फ रूल, और यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को यू नो पावरफुल माना गया है। मेन एम क्या होता है फेडरेशन का? अपनी सोवर्जिनिटी, जहाँ पे कोई भी डोमिनेट ना करे, सोवर्जिनिटी का मतलब ये होता है, and maintain the separate identity to increase their security. Maintain कर अपने अपने जो जो आए हैं ना अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशन मिले हैं, वो अपनी अपनी, अ, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसको मेंटेन रखते हैं। यहाँ पे तो भैया डिवीजन होता है, एग्जाम्पल्स दे दिए, Australia, Switzerland, USA, Belgium, Spain, India, ये examples. Now federal government and unitary government में डिफरेंस, फेडरल में दो से ज़्यादा गवर्नमेंट लेवल्स होते हैं, यहाँ पे सिर्फ एक ही पावरफुल होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट अकेला स्टेट गवर्नमेंट पे यू नो राज नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर होती है। स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर तो होती है जिसमें वो सेंट्रल गवर्नमेंट को आंसरेबल भी नहीं होता, लेकिन यहाँ के जो सब यूनिट्स हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट को आंसरेबल होती है। एग्जाम्पल्स इंडिया, जर्मनी, कनाडा, यहाँ पे फ्रांस, चाइना, जापान, यहाँ पे तो आपको पता ही है चाइना में क्वांगवा और रेनमिन दाओ करके एक ही पार्लियामेंट है जिसमें नेशनल पीपल कांग्रेस ही हर बार बनती है। की फीचर्स छः के छः वही जो आपसे शुरुआत में डिस्कस किए कि भैया दो और दो से ज़्यादा लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होती हैं, गवर्नमेंट जो है वो सेम ही सिटीजन्स पे गवर्न करती है, साथ ही साथ जुरिस्डिक्शन जो है वो अलग-अलग टायर्स के अलग-अलग यू नो बताए गए होते हैं किस लेवल पे आप जाओगे डिसीजन लेने। फिर फंडामेंटल प्रोविजन जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो कोई भी अकेला चेंज नहीं कर सकता, हमें दोनों ही हाउसेस के पास जाना पड़ेगा। कोर्ट्स के पास पावर है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट कर सके, बीच में घुस सके, और हाईएस्ट कोर्ट जो है वो इसके एम्पायर की तरह काम करते हैं, जो डिसीजन ये बोल देंगे वो डिसीजन माना जाएगा। सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू जो है हर लेवल के गवर्नमेंट के वो क्लियरली स्पेसिफाइड है यूनियन, स्टेट और कॉन्करेंट लिस्ट में।
federalism कैसे प्रैक्टिस किया जाता है? अच्छा ये क्वेश्चन अभी हमने नहीं पढ़ा है, ये इसमें नहीं आएगा, ये मैं डिलीट कर दूंगी अभी। की फीचर्स तो हो गए। हाँ, इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है federalism का वो ख़त्म होता है। लेकिन एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देनी थी बेटा, हमारा ऑनलाइन पेड बैच चलता है बेटा, पेड बैच चलता है जिसका नाम है बोर्ड्स फाउंडेशन बैच, जो कि आपको मिलेगा science and fun की ऐप पे, जो कि प्ले स्टोर और ऐप स्टोर दोनों पे ही अवेलेबल है और आपके पीसी में भी चल सकती है, जिसमें आपको चारों subjects maths, science, English, SST, maths by Ushank sir, science by Ashu sir, English by Deepika ma'am and this by Reema ma'am, यानी कि मैं, पढ़ाई जाएंगी, वो भी लाइव क्लासेस। यहाँ आपको वीक में एक क्लास मिल रही है, वो भी रिकॉर्डेड, लेकिन वहाँ हम वीक में तीन से चार बार मिलते हैं, वो भी लाइव। तो ये सारे प्रोविजंस आपको कहाँ मिलेंगे? ऑब्वियसली बात है हमारे ऐप पे मिलेंगे, जहाँ पे आपको सिर्फ बेसिक सी ही, हाँ, जहाँ आपको बेसिक सा एक अमाउंट पे करना है और वो अमाउंट है टोटली जो कोर्स है वो फोर्टीन नाइन्टी नाइन का है, लेकिन आपको cbse कोड लगाना है और ट्वेंटी फाइव परसेंट का ऑफ मिलेगा, जिसमें आपको ये अराउंड हज़ार कुछ का पड़ेगा। पूरे साल मार्च तक आप बोर्ड्स तक, बोर्ड्स के एक दिन पहले तक आप ये सारी फैसिलिटीज सर्विसेज ले सकते हैं। I hope आपको आज का ये लेक्चर पूरा क्लियर हो गया होगा federalism का, जितना भी हमने किया। I would highly suggest कि इतना ही आप करो, इतने के बेसिस के आप इसके NCERT क्वेश्चंस कर लो। नेक्स्ट लेक्चर में हम ये पूरा federalism का जो चैप्टर है वो खत्म कर लेंगे और साथ ही साथ इसके NCERT क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेंगे। और, अ, बस ये आप प्रिपेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में federalism के पार्ट टू के साथ। See you all, bye bye guys.